नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके चैनल spiritual sparkle में। खुशियों से भरा दिवाली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। हमारे घर में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनके कारण से हमारे घर में लक्ष्मी का अभाव रहता है। कुछ चीजें हम अपने मन से ले आते हैं और कुछ चीजें हम किसी और के कहने से ले आते हैं और फिर हम फील करते हैं कि हमारे घर में धन का अभाव हो गया है, हमें किसी कारण से आर्थिक तंगी महसूस होने लगती है। तो दिवाली से पहले चलिए कुछ ऐसी चीजें जिन्हें हम घर से निकाल दें तो हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सी चीजें हैं जो हमें दिवाली के पहले अपने घर से निकाल देनी चाहिए। पहला है टूटे बर्तन। अगर हमारे घर में किसी भी प्रकार के टूटे बर्तन हैं तो हमें दिवाली से पहले वो टूटे बर्तन अपने घर से निकाल देने चाहिए और उसके बदले में हम कुछ नए अच्छे बर्तन अपने घर में ला सकते हैं। दूसरा, बंद घड़ी। हमें दिवाली से पहले हर हाल में अपने घर से बंद घड़ी निकाल देना चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि अगर आपके घर में बंद घड़ी है तो आपको समय को वो खराब कर सकती है, आपके समय को वो बिगाड़ सकती है। इसलिए अगर आपके घर में बंद घड़ी है तो तुरंत उसको अपने घर से निकाल दीजिए। तीसरा है पुराने जूते चप्पल। कहते हैं कि पुराने जूते चप्पल अगर आपके घर में हैं तो आप उसे तुरंत फेंक दीजिए, क्योंकि वो आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा भी लाते हैं और आपके घर में हमेशा उनके कारण से आर्थिक तंगी का माहौल बना रहता है। चौथा है, हमें अपने घर में कभी भी खंडित मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए। अगर आपके घर में किसी भी प्रकार की टूटी हुई मूर्ति अगर आपके घर में है तो आप उसे तुरंत निकाल दीजिए, या तो जाकर के नदी में प्रवाह कर दीजिए या किसी अच्छे पीपल या बरगद के पेड़ के नीचे उसे रख दीजिए। पांचवा है, अगर घर के किसी भी कोने में आपके यहाँ शीशा टूट गया है या कोई शीशे की सामान है या कोई सीनरी है जिसका फ्रेम टूट गया है, शीशा टूट गया है, तो आप उसे घर से निकाल दीजिए, क्योंकि कहते हैं कि जो टूटा हुआ शीशा होता है वो अपशगुन करता है और इस तरीके से वो हमें निर्धन बनाता है। तो हमें कभी भी अपने घर में टूटा हुआ शीशा नहीं रखना चाहिए। छठवां है कि हमें अपने घर की साफ सफाई बहुत अच्छे से करनी चाहिए। हमें अपने छत की साफ सफाई बहुत अच्छे से करनी चाहिए, कहीं भी गंदगी नहीं होना चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि अगर आपके घर में गंदगी रहेगी तो माँ लक्ष्मी का प्रवेश घर में नहीं होगा। तो हमें दिवाली से पहले अपने घर से अच्छे से साफ कर लेना चाहिए। सातवां है टूटा हुआ फर्नीचर। वास्तुशास्त्र बताया गया है कि हमें अपने घर में कभी भी टूटा हुआ फर्नीचर नहीं रखना चाहिए, उसे अशुभ माना जाता है। कहते हैं कि अगर घर में कोई भी टूटी हुई कुर्सी, कोई भी टूटा हुआ फर्नीचर है तो उसे सही करा ले, नहीं तो उसे अपने घर से बाहर निकाल दें और अच्छा सा फर्नीचर ले आए। बिजली का स्विच। कहते हैं कि अगर आपके घर में बिजली का स्विच खराब हो गया है या बंद पड़ा हुआ है तो आप उसे या तो निकाल के फेंक दें या आप एक नया स्विच ला करके वहां लगा लें। उसको रहने से कहते हैं लक्ष्मी का अभाव बना रहता है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद। हैप्पी दिवाली।